लेकिन बाजार में मौजूदा करेक्शन पर मनी कंट्रोल ने मेगा पोल किया है। इस पोल में दो दर्जन से ज्यादा मार्केट एक्सपर्ट्स ने हिस्सा लिया है। क्या कहता है मनी कंट्रोल का ये पोल, जानते हैं हर्षदा सावंत से।
पिछले चार पांच ट्रेडिंग सेशंस में एफआईआईएस की भारी भरकम बिकवाली से भारतीय बाजारों में और करेक्शन यानी कि गिरावट का खतरा अब बढ़ने लगा है। इसी पर मनी कंट्रोल डॉट कॉम ने एक डिटेल पोल करवाया और सवाल यही था कि क्या यहां से गिरावट गहरा सकती है। ऐसे में ज्यादातर लोगों को डर ये है कि भारतीय बाजार करीब 10 या फिर 20% के गिरावट के शिकार बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। रिकॉर्ड ऊंचाई से ध्यान रखिएगा, सेंसेक्स nifty सिर्फ 5% ही करेक्ट हुए हैं, यानी कि यहां पर स्कोप है कुछ और बिकवाली का। और बिकवाली की जो सबसे बड़ी चिंता होगी वो ग्लोबल टेंशन होगी, यानी कि इसराइल और ईरान के बीच बढ़ता युद्ध और साथ ही साथ चाइना वाला फैक्टर भी, और उसी पर ज्यादातर लोगों का ध्यान है। मनी कंट्रोल ने अपने पोल में यही पूछा कि क्या चाइना या फिर ग्लोबल टेंशन एक बड़ा रिस्क है, तो 52% लोगों ने कहा हाँ, वहीं 48% लोग कहते हैं नहीं। अब इस तरह के रिस्क में भारतीय बाजारों की वैल्यूएशन कैसे है, तो 64% लोग कह रहे हैं कि nifty यानी कि भारतीय बाजार थोड़े से महंगे हैं। 36% लोगों का मानना है कि मार्केट रीजनेबली प्राइस्ड है, लेकिन ये बाजार सस्ता बिल्कुल नहीं है, वहां पर किसी तरह का वोट बिल्कुल नहीं आया। अब ऐसी स्थिति में अगर भारतीय बाजारों में करेक्शन आने वाली है तो मूड बिगाड़ने का काम क्या कर रहा है? सबसे ज्यादा लोग यानी कि 44% लोग कहते हैं कि बाजार के वैल्यूएशंस महंगे हैं और ये दरअसल मूड बिगाड़ रहा है। दूसरी तरफ आगे आने वाले समय में अगर अर्निंग्स निराश करने लगती है तो वो भी मार्केट पर प्रेशर डालेगा। 36% लोगों को चिंता है कि अर्निंग्स दरअसल निराश कर सकती हैं और जियोपॉलिटिकल टेंशन का डर लगभग 20% लोगों के मन में है। तो ज्यादातर अर्निंग्स या फिर वैल्यूएशन का ही रिस्क इस बाजार में है। कैलेंडर ईयर के अंत तक यानी कि दिसंबर के अंत तक भारतीय बाजार में nifty कहां रहेगा, ये भी एक सवाल मनी कंट्रोल के पोल में पूछा गया। तो 48% लोग कहते हैं आंकड़ा रहेगा nifty पर 25,000 या फिर 27,000 के बीच का। वहीं 32% लोगों का मानना है कि nifty 23,000 से 25,000 के बीच ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। 23,000 के नीचे फिसलने वालों की भी गुंजाइश है और वहां पर 16% लोग मानते हैं कि डर है कि मार्केट 23,000 के नीचे स्लिप होगा, लेकिन 27,000 के पार निकलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, कन्विक्शन उस फेवर में नहीं है। सिर्फ 4% लोगों को भरोसा है कि शायद हम रिकवर होकर सत्ताईस परसेंट, सत्ताईस हजार के ऊपर निकले। वहीं अगर मार्केट करेक्ट होता है तो कहां पर पैसा लगाया जाएगा, तो लार्ज कैप्स पर ही सबसे ज्यादा लोगों का फोकस है, 76% का वोट वहां और स्मॉल और मिड कैप में 24% का भरोसा बना हुआ है। आ, लेकिन देखना यही है कि इस तरह के एनवायरनमेंट में क्या भारतीय बाजार कुछ और अपना बॉटम ढूंढने की तलाश करता है या फिर संभलता है।
तो ये एक इंटरेस्टिंग पोल, क्या सोच रहे हैं बाजार के बड़े एक्सपर्ट्स, गिरावट यहाँ से और आ सकती है 10 से 20 परसेंट, जो कि बड़ा क्वांटम है, और डिप्स पर कहाँ खरीदारी कर सकते हैं इन्वेस्टर्स, उसका कन्विक्शन है लार्ज कैप्स के साथ मेजरली ऑलमोस्ट 75 परसेंट ये मानकर चल रहे हैं। और मिड कैप्स की हालत इनफैक्ट ज़्यादा ख़राब है भी, यहाँ पर हमने पीक से करेक्शन भी लार्ज कैप्स के मुकाबले कहीं ज़्यादा ऑलरेडी देखी है। बाजार इस समय दिन के लोअर लेवल्स पर, अब nifty चौबीस आठ सौ के लेवल के नीचे फिसल चुका है, चौबीस सात सौ बयासी पर कर रहा है ट्रेड दो सौ चौंतीस अंकों की गिरावट के साथ। चलिए रुक रहे हैं इसी के साथ एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पर कुछ और खबरें आपके लिए लेकर आएंगे, करेंगे कुछ स्टॉक्स पर भी चर्चा, जल्द वापस आते हैं।